लास्ट वीडियो में हमने देखा था। हेलो स्टूडेंट, आज हम बात करेंगे silver chloride Electrode के बारे में। आ, हम रेफरेंस Electrode वाले टॉपिक कंटिन्यू कर रहे हैं। तो ये हमारा सेकंड रेफरेंस Electrode है जो पोटेंशियोमेट्री में आता है और ये इसका नाम है silver chloride Electrode, ठीक है। ये हमारा सेकेंडरी रेफरेंस Electrode है ये, और इसका यूज होता है इलेक्ट्रोकेमिकल मेजरमेंट में, ठीक है। तो पहले हम स्टार्ट करेंगे कंस्ट्रक्शन से, ठीक है। तो इसका कंस्ट्रक्शन में क्या आएगा कि एक सिल्वर वायर होगा, उस पर कोटिंग होगा silver chloride का, और वो वायर जो होगा वो सील होगा ग्लास ट्यूब से, और उसको डीप करेंगे हम केसीएल सॉल्यूशन में। केसीएल फील्ड जो ट्यूब होगी वो एक्ट करेगी एज अ सॉल्ट ब्रिज, ठीक है। तो एक सिल्वर वायर रहता है, उस पर कोटिंग होता है silver chloride का, और जो वायर होता है वो सील रहता है ग्लास ट्यूब से, और उसको हम डीप करते हैं केसीएल सॉल्यूशन में, और केसीएल सॉल्यूशन फील्ड जो ट्यूब रहती है वो as a salt bridge act करती है। यहाँ पे आप डायग्राम में सब कुछ क्लियरली देख सकते हो, ठीक है। तो डायग्राम में आप देख सकते हो कि ये silver chloride Electrode है, ठीक है। यहाँ पे ये, ये वायर है, वो वायर पे silver chloride का कोटिंग है और उस वो सील है ग्लास से, ठीक है। यहाँ पे सैचुरेटेड सॉल्यूशन रहता है और उसके लिए यहाँ पे एक इनलेट रहता है, ठीक है। और यहाँ पे रहता है पोरस प्लग जो एक्सटर्नल सॉल्यूशन के साथ कांटेक्ट करने के लिए रखा जाता है, ठीक है। और यहाँ पे रहता है एलिमेंट का डिस्चार्ज। तो अब हम बात करते हैं वर्किंग के बारे में, ठीक है। तो वर्किंग में क्या होगा कि इलेक्ट्रॉन का एक्सचेंज होगा ionic silver and metal silver के बीच में, ठीक है। तो यहाँ पे जो वर्किंग है उसमें क्या होगा, इलेक्ट्रॉन का एक्सचेंज होगा, ठीक है। अगर ये Electrode एक्ट करता है एज अ anode तो यहाँ पे oxidation होगा, Ag plus Cl minus combine होके AgCl बनाएँगे और इलेक्ट्रॉन लॉस करेंगे, ठीक है। तो इसीलिए जितना जो रिएक्शन हो रहा है वो oxidation है, तो anode पे oxidation होता है अगर Electrode एक्ट करता है anode तो, ठीक है। अगर ये Electrode जो है वो एज अ cathode एक्ट करता है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, reduction होगा। तो AgCl electron को एक्सेप्ट करता है और Ag plus Cl minus में कन्वर्ट होता है, तो यहाँ कैथोड पे reduction रिएक्शन होता है, ठीक है। और हम ओवरऑल जो Electrode potential of Ag AgCl Electrode का देखें तो ये है उसका Electrode पोटेंशियल, ठीक है। अब हम देखते हैं उसका एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस एंड एप्लीकेशन। तो अब देखते हैं हम एडवांटेजेस, ठीक है। तो एडवांटेजेस में यह है कि उसके पास बेटर स्टेबिलिटी रहती है, सिंपल कंस्ट्रक्शन रहता है, लेस टॉक्सिसिटी रहता है, इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम भी लेस रहते हैं, स्टेबल पोटेंशियल होता है, और इसका जो मैन्युफैक्चर है वो बहुत इनएक्सपेंसिव है। ये सारे उसके एडवांटेजेस है, ठीक है। अब बात करते हैं डिसएडवांटेजेस के बारे में। तो डिसएडवांटेजेस में क्या आएगा कि उसको प्रिपेयर करना बहुत डिफिकल्ट है, स्टैंडर्ड हाइड्रोजन Electrode से भी ज़्यादा डिफिकल्ट है उसको प्रिपेयर करना। और इसकी केसीएल सॉल्यूशन में Electrode की जो AgCl रहता है Electrode में, उसकी सॉल्युबिलिटी KCl में वो ज़्यादा रह, सॉल्युबिलिटी हो, सॉल्युबल हो जाने की चांसेस ज़्यादा रहते हैं। ये उसके डिसएडवांटेजेस है। अब बात करते हैं एप्लीकेशन के बारे में। तो एप्लीकेशन में यह है कि ये एज अ यूज होता है as a internal reference electrode in glass electrode. और यहाँ पे उस, आ, हम uniform potential distribution in oil pipeline, उसका ऑयल पाइपलाइन में पोटेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है उसको डिटर्मिनेशन करने के लिए भी हम इस Electrode का यूज कर सकते हैं।